यहां दी गई जानकारी जियोतिश पर आधारित है तथा केवल सूचना के लिए दी जा रही है TV9 Digital इसकी पुष्टी नहीं करता है यहां बताए गए किसी भी उपाय को करने से पहले संबंधित विशय के एक्सपर्ट से निजी दौर पर सलह अवश्य ले अगर अचानक आपके दिन बदलने लगे अच्छे दिन बूरे दिनों में बदल जाएं तो आप संभल जाएं अगर आपके साथ ऐसा होने लगे तो अपने ही घर में रखी चीजों पर ध्यान जरूर दे अकसर घर में रखी कुछ ऐसी चीजें समय के बाद पूरा असर देने लगती हैं इसके साथ ही आपके राशी की पूरे दिन का हाल भी हम जानेंगे सबसे पहले गुरुदेव से हम जानते हैं कि घर में कोई पुरानी चीजे रखी रहती हैं शॉक शॉक में लोग रख लेते हैं कि हम इसे नहीं फेकना चाहते हमारे इसे अटाश्मेंट हैं पर इससे ऐसी चीजे घर में रखने से कौन से ग्रैप पुरे पर भाव देते हैं। बटा अगर आप सुबा बिस्तर से नहीं उठते और रजाई में, कंबल में, कंबरे को बंद करके पड़े रहते हैं, तो आपको किस तरह का एसास होते हैं। आप डिप्रेसिव फिल करते हैं। और किसी काम का मन नहीं करता, आलत से बढ़ने लगता है। और कोई भी काम और जो उस दिन हो सकता था, वो सब रहता है। ठीक इसी परकार से। हमारे घर के अंदर रखी हुई हर वस्तू, इसका हिलना बहुत जरूरी है। सिर्फ एक चीज नहीं हिलानी चाहिए और वो क्या है। अपने मंदिर के अंदर रखी हुई मूर्ति है। वो अगर आपने साब भी करी है, तो जहां से उठाइए वहां रखी हुई। और मूर्ति बिल्कों बहुत चोटी होनी चाहिए और फोटो तस्वीरे भी उनके उपर भी रोज कपड़ा लगना चाहिए। लेकिन जहां है वहीं रहे उसको नहीं बदल सकते। नहीं तो घर के अंदर कोई भी चीज बरतन हो, कपड़े हो, चारपाई हो, सोफा हो, टेबल हो, कुछ भी, everything इसका हिलना बहुत ज़रूरी है। और यही कारण है कि पुराने समय के अंदर, जब भी कोई बिस्तर, बैट वगरा बनाए जाते थे, वह इस तरह के बनाए जाते थे, कि यहां तो उसके नीचे जगा छोड़ी जाती थी, ठीक है, कि जिसके अंदर जाड़ू लग सकते। और आजकल यह बॉक्स वाले बैट बनते हैं, यह बड़े खतरनाफ हो गया है। क्योंकि यह उर्जा को बांद के रखते हैं और यह की जगा पर पड़ी उर्जा और उसी पर और उर्जा पढ़ जाने के कारण यह गलने लगती है, सड़ने लगती है और वह सड़ी हुई एनर्जी ही आपको खराब करने का काम करते हैं। घर के अंदर वो समान जो इस्तेमाल नहीं हो और जो महीनें ऑधर, सालों बर वही पर रहना है। मानों को रखना अपने परिवार की सेहत अपने बच्चों की बुद्धी आपकी अपनी बुद्धी और आपकी अपने करम इन सब को खराब करने जैसा होता है इसी लिए आपको ये काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए चीजों को उठा करके साफ करके दुबारा टिकाने से भग बाया नहीं जाता इससे भागे घटना शुरू हो जाता है बुद्धी काम करना कम कर देती है और तकलीफे पहला है अभी आपने बोला की बॉक्स वाले बेट कर ट्रेंड बढ़ गया है अब आमोमन हर गर में ऐसी बेट देखने को मिलते हैं तो ऐसे में क्या किया जाए क्य इंचे जमा हुई ही जितनी भी धूल है जितनी भी मिटी है उसको जरूर साफ करें पोचा मारें अच्छा और उसके बाद वापस उसकी जगा पर रख करके उन चीजों को वापस एक एक करके टिकाना शुरू करें इससे क्या है बैड के अंदर रखी हुई वस्तुओं को भ जिए कि महीने में एक बार बॉक्स से वह चीजे निकाल करके आप दिन भर धूप में रखें और बाद में उनको शाम को बैड में ढाल दे और उसके बाद में भर रहने दिपें और ये बैड को हिलाना अंदर रखी हुई वस्तुओं को निकाल करके उनको भी सांस दिलाना यह आपके भागे के बढ़ने के निशानी होगी नहीं तो भूलने की बिमारी ठीक है कामों को याद ना रखने की बिमारी और काम करते करते काम को भूल करके कुछ और ही करने की बिमारी ये घर के अंदर जनम लेने लगती है और मामले खराब होता है चर्चा जारी रहेगी की सबसे पहले बात करेंगे मेश रिश्यव और मिथुन राशी वालों की मेश राशी के लोगों को आज गुसा जादा आएगा अवेग में रहेंगे और गुसा जादा रहेगा तो घर वाले हो या बाहर वाले किसी से भी लड़ाई संभाव है और यह हुआ तो अपने शरीर दिमाग बाद ज्यादा बोज पढ़ने के कारण स्वास्थे और पेट इसके हिस्से में भी कोई नो कोई दिक्कत बन सकती है तो सुबह स्वेरे थोड़ी से फूल मालाय लेका परमात्मा को अर्पित करें धहरे से दिन की शुरुवात करें ठहर ठहर के काम करें आपके रशब राशीर के लोगों को आज सुबह स्वेरे ही अपने बढ़ों के ओपर नाम करके उनसे पॉजिव उर्जा ले लेनी चाहिए क्योंकि दिन पहले शुबह इससे दिन और शुबह जाएगा कोई भी कार्या करें हर काम को निपुंता से करेंगे और अपना परभाव मिथुन रशीर के लोगों के लिए कामकाज के लिए तो दिन शुब है लेकिन स्वास्थे की खराबी की वज़े से सभाव का खराब होना दिन को खराब कर सकता है तो इसलिए बढ़के पेट पर दूद पानी चड़ाना और कुछ मीठा मंदिर में अर्पित करना आपके दि तस्वीरे हैं जो लगा सकते हैं और कौन सी तस्वीरे हैं जिने घर से निकाल देना चाहिए आपने एक बात सुनी होगी कि रत पर अर्जुन बैठे हुए हैं शिरी किष्ण खड़े हुए हैं लोग घर पर यह तस्वीर लगाने के लिए मना करते हैं ठीक है और और बहुत सारी इस तरह की तस्वीरे हैं जो भी तस्वीर देखते ही आपके अंदर उतेजना बड़े ऐसी कोई भी तस्वीर अपने घर पर लगाना बिलकुल बिलकुल कलाता है जो भी तस्वीर आपके अंदर कामुक विचार पैदा करें ऐसी तस्वीर घर पर लगाना पाप है और घर उसे बोलते हैं जहां पर मिया वीवी बच्चे और बड़े यह सब रहते हैं एसी पर आपके अंदर इमोशनल भाव पैदा करें प्यार पैदा करें परिवार के साथ परमात्मा के साथ लगाव पैदा करें ऐसी तस्वीर लगाना आलवेज शुब होता है शुब नहीं बहुत खुब अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं बात करेंगे करक सिंग और कन्या राशी वालों की करक राशी के वो लोग जो आज कोई नए काम को अंजाम देना चाहते हैं किसी नए काम की नीव रखना चाहते हैं किसी नए काम के लिए सला करना चाहते हैं उनके लिए दिन हर तरह से उत्म है और जो काम चल रहे हैं उसमें भी सफलता के आसार है तो बस करना क्या है? थोड़ा सा दूर मंदिर में अर्पित करें और थोड़े से फूल मंदिर में अर्पित करें सिंग राशी सिंग राशी वालोंने आज अगर किसी से भी इशा करी जलन करी तो उनका दिन पूरी तरह से खराब होने वाला है परिवार में जानकारी में किसी ना किसी का स्वास्थे भी खराब होगा और उपर से किसी से इशा करके आप अपना दिन खराब करने लगे हैं तो बिटा थोड़ा धैरे से रहे आपके लिए उत्तम होगा और थोड़ी सी खपूर की टिकिये मंदिर में रखकर तब दिन के शुरुआत करें कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए फिछले समय से जो भी जोजनाओं के उपर काम कर रहे हैं जो भी परियास कर रहे हैं उनकी सफलता का दिन है आज तो आज थोड़ा ज़्यादा परियास करें उनकामों को सक्सेस करने का आज आज आपके काम सफल हो गए थोड़ से चावल मिशी मंदिर में दे कर तब शुरुआत करें रिजल्ट और अच्छे हैं गुरुदेव घर में फटे पुराने कपड़े रखे जाते हैं उसकी पोट्री में बना बना कर एक कोने में रख दिया जाता है इससे कौन से घ्राइब बुरा प्रभाब दाते हैं रेडिमेड कपड़ें चद्रें तक्यों के लिहाव यह सारी के सारी जितनी चीजे हैं यह शुक्र और कितू के दारे में जादा तो ऐसे वस्ता के अंदर हम जैसे नहाद हो करके हम खुश्बूत और साबून से नहाते हैं ताकि हम एनर्जेटिक रहें नहाने के बाद इत् जितनी भी खुश्बू है यह सारी के चारी ंर्जा को बढ़ाने का काम करती है हमारे को नीद ना आये और अच्छी तरह से काम को समाईधारी के साथ फोकस कर सके इसके लिए खुश्मूने लगाई जाती है थीक है यह सारी शुकर की चीज़ें जिसली थिजद है इसी परक या ऐसे आपने कोना बना रखा उसके अंदर ये रखते जा रहे हैं यह शुक्र के एनर्जी सण ने लगा और शुक्र और शनी यह आपस में मित्र हैं या मिया बीविई है जिन घरों के अंदर इस तरह से कपड़ों की पोठीया region बनाके रखी जाती है उन घरों के अंदर मिया बीबी वाला सुख एक दूसरे के अंदर इंटरस्ट खतम होने लगता है एक दूसरे के साथ शिकायते बढ़ने लगती है एक दूसरे के साथ में समझ नहीं मिलती यानि ब्याता जोड़े की बात बोटा है और बचों को भी जव जवानी वाली दिखते आने लगती है चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो तिक है क्योंकि शुक्र का सीधा सीधा संबन्द जवानी के साथ है जोश के साथ है अगर वो भी नहीं तो बच्चों को अपना टार्गेट अचीव करने के लिए जिस कदर चलाकी और मेनत करनी चा है नया लाते है यह अच्छा है नई उर्जा आती है पुरानी उर्जा जाती है लेकिन अगर वहीं पड़े पड़े यह कपड़े भी अपने अंदर से एक बुरी एनर्जी को निकालते है और उस एनर्जी का नाम भी राहू है कारण यह कि शुक्र लाल किताब के अनुसार राहू और केतू को मिला करके शुक्र बनता है जब वो कपड़ा नया अच्छा साफ धुला हुआ होता है तब उसमें से केतू उत्पन होता है लेकिन जब के यह कपड़ा पड़ा सढने लगता है और बहुत देर तक इसको कोई छूता नहीं और बहुत धेर लग जाता है त अब इसमें से राहू उत्पन होता है तो यह बिल्कुछ सत्या है लाल किताब के अंदर लिखा हुआ है कि राहू और केतु को मिला के ही शुक्र बनता है तो केतु को प्रवल करिए यानि कि कपड़े उतने ही रखिए जिस धुलकर के साफ हो प्रैस हो करके अब दुबारा पै करेंगे बात करेंगे तुला वरिष्ट्रिक और धनुराशी वालों की तुला राशी वालों को आज सुबह स्वेरे कुछ्टे कहूं की कुछन को सेवा करनी चाहिए क्योंकि दिन खराब है आज आपके द्वारा जो भी काम किया जाएगा उसके अंदर नुक्सान के हाला ज जरूरी कामों को थोड़ा स्थागिद करें यजिन की उपर पैसा लगा हुआ है उनको थोड़ा स्थागिद करें कुछे को की सेवा करें सहस्ता से देग राशी वरष्ट्रिक राशी वालों के लिए दिन बहुत अच्छा है आज हर तरह की चुस्ति चलाकी निपुंता हर इस तरह से नया उत्सा सब कुछ आपके पास होगा तो जिस कारे को भी करने की ठान लेंगे उसमें जीत करके ही आएंगे बस सुबस्वेरे प्रमात्मा के दर्शन करें और थोड़ा सा गुड मंदिर में अर्पेद करें धनुराशिक धनुराशिक के लोग आज काम पे जाएंगे तो वहां सफलता किसी भी चीज के लाब के लिए कोशिश करेंगे लाब मिल जाएगा और उपर से शाम को किसना किसी पार्टी या खुशी के महाल में भी जा सकते हैं तो हर तरह से दिन उत्तम है बस सुबा मंदिर जाकर अपने इ यानि कि छत डारेक्शन साउथ इस्ट ये भी जरमकुली के बार में घर के लिए इंडिकेट की जाती है लाल किताब में एक बहुत ही प्यारा चैप्टर है जो भाग्य की व्रदी के लिए बताया गया है कहते है घर के अंदर एक अंधेर कोशी हो जिसके अंदर सूर की उपया पैसा सामान वगरा रखते हैं तो आपका भाग्य सदा उनती करता है और वो डिरेक्शन कौन सी होती है साउथ इस्ट उसके लिए लाल किताब में कहा गया कि आपके घर में जब हम एंटर कर रहे हैं और जाकर के अगर सीधे हाथ के ओपर एक अंधेर कोट्री हो तो आपके भाग्य के लिए बहुत ही शुब होगी और जब तक वह होगी तब तक आपका भाग्य बढ़ेगा और जिस दिन वह तूटके उसमें सूरे की रोश्नी कर दोगे भाग्या मिट्टी हो जागा तो वहां पर कीमती चीजे रखना अच्छा होता है मेक अप का समान रख यह सब कुछ होगा तसले फावडे यह रखे हुए हैं लकडी लोहा रखा हुआ है बविश्य में कभी काम आने वाले गर्डर रखे हुए हैं तो समय लो यह बविश्य में काम नहीं आएंगे बिक जाएंगे और आपकी मेहनत को इतना जाना बढ़ा देंगे कि आप नया मक दान बनाने के काबिल ही नहीं बचते हैं इसी लिए अपने इसको बोलते हैं व्यास्थान इसको बोलते हैं सुख स्थान यह व्यावी आलवेज आदमी को पैसा खर्च करके ही सुख मिलता है समझे या दान दे के ही सुख मिलता है तो जो लोग अपने घर की छत के ऊपर इस मिलेगा तो अगर आपको शुक हो जगाना है सुख को पाना है तो सुख के स्थान को चा करें और घर की छट्थ से कबाड हुतारिये तावकर के जीवन वाक्य में ब्हुत में हो और रस kijा में चाहते हैं तो एस्टो साइंस देखना बिलकुल न भूलें बात आगए करेंगे मकर कुंभ और मीन राशी वालों की मक्का राशी मक्का राशी के वह लोग जो आई डिसाइड करना चाहते हैं कि अपने जरूरी कामों को जाकर के निप्टायां या आज जहां खुशी का महौल है वहां जाएं या थोड़ा मनरंजन कराएं तो मैं आज अला दूंगा कि आज मनरंजन बेहतर है खुशी के महौल में जाना बेहतर है क्योंकि काम काज के लिए आज का दिन कुछ जादा अच्छा नहीं है फिर भी जाना पड़े तो खोई की मिठाई मंदिर में रखकर तब जाएं परमात्मा आपको असाब देगा कुमराशी वालों के लिए भी आज का दिन हर तरह से बेतर है काम के अंदर भी उत्सा देखने को मिलेगा प्रतयोगता के अंदर जीत लिखी हुई है किसी परशित व्यक्ति से देरबाल मिलेंगे उससे खुशी होगी और हर तरह से काम के अंदर सफलता का देगा बस सबसा दूद्ध चावल मंदिर में अर्पित करें दिन और शुप होगा मीन राशी मीन राशी वालों के लिए आज का दिन शुप है आज आपने कोई भी जरूरी काम निप्टाने हो उसके लिए बहुत उत्तम है आज आपने किसी भी तरह से परिवार के साथ वक्त विताना हो वो भी ठीक है और साकात्मक सोच के साथ कुछ भी नया प्लान बनाना हो वो भी आपके लिए शुप है पर मंदिर जाना नव तो गुरुदेव कुछ लोग होते हैं पुराने पर्स को लेते रहते हैं यूस करते रहते हैं फट जाता है फिर भी उसको यूस करेंगे तो पु एक रंगका यह अलग आए पर्स दो रंगका यह यह अलग है पर्स तीन रंग का यह और यह है तरह से देखेतार समुझे न तो कुल मिला करके धन की थैली इसके लिए तो यहां तक आ गया एक लाल किताब के अंदर चैप्टर आता है कि जहां आप पहले धन रखते थे वो आपने जो स्थान बनाए हुए थे धन रखने के लिए अगर वहां से आपने यह खाली कर दिया है वहां पर कुछ नहीं है तो यह आपके दुर्भाग्य की निशानी हो अगर आप वहां पर पैसे नहीं रखना चाहते वह जगा किसी को पता चल गई है चोरी होने का डर है तो तब भी वहां पर बदाम और चुवारे रखिए यह बह प्यादा एक जगा बना करके वहां इकठे करते चले जा रहे हैं तो यह दुर्भाग्य की निशानी है चाहे किसी भी रंग का चाहे किसी भी मेटीरियल का बना हुआ हो वह दुर्भाग्य की निशानी बनता है फटे हुए पर्स खराब हो चुके पर्स दाग लगे हुए प जिनको आप कैरी नहीं करते हैं यह घर की अंद कि निशानी है यह कमजोर मानसिता की निशानी यह CPD की निशानी और इस तरहा की मानसिता को प्रबल करना अपने पाउं पे कुलहाडी मारने जैसा होता है, पॉजिटिव सोच के साथ आदमी आगे नहीं बढ़ पाता है, तो इसलिए इस मानसिक्ता को त्यागिए और जीवन के अंदर तरक्की करने है, बिल्कुल और तरक्की करनी है, तो एस्टो साइंस ज़रूर देखिए, कारण यह कि यह जो चीज है, यह आने वाले दुर्भागे को दर्शाथ, यह एक इंडिकेशन है कि आप भविश्य के अंदर सही डिसीजन लेकर कि जो कारह करने चाहिए, जो जीवन के अंदर आपको अचीव कर लेना चाहिए, एक पॉजिटिव मानसिक्ता और एक पॉजि अदारी की समय नहीं है, कामकाज की समय नहीं है, तो आप जीवन में तरक्की कैसे पाएगे, तो बदलाव ही स्रश्टी का नियम है, और बेटा, बदलाव के अंदर आप यही चीज देख लिए, कि थोड़े समय के बाद तो एक भगवान भी पैदा हो जाते है, सत्य है, परमात्मा भी बार बार आकर के संदेश दे रहा है, उसके नुमाइन दे आकर आपको संदेश दे रहे हैं, तो बेटा, यह फोटो ए तस्वीरे बदलने में जाता क्या है, अगर यह भी आप बदलते है, नए परमात्मा आएंगी, नए तस्वीर आएगी, नए मूर्ती और टूटी हुई मूर्तियें, बिल्कुल घर पे ना रखे, उठाए जाकर के जल प्रवा, गुरुदेव यह जो मूर्तियां और चेत्र हम घर में लाते हैं, इसको लाने के लिए क्या कोई शुब दिन होता है, क्या कोई शुब समय जिसमे भगवान का चेत्र या मूर्तिय एक बहु पुरानी कहावत है, बुद्ध शनिचर कपड़ा गैना एतवार, सत्गुर्पली करे तो जुति पईये मंगलवार, ठीक है? इसके अंदर जो सबसे शुब दिन माना जाता है, जिसमें सोना लाया जाता है, जिसमें ग्यान पाया जाता है, हलांकि संडे को छुटी होती है ग्यान के सारे संसानों की, लेकिन ये सत्य बात है, हम जब गुरुकुल पर भी जाते हैं, तो सबसे पहले बाल मुंडवाए जाते हैं, यहां पर चोटी रखवाई जाती है, वो इसलिए रखवाई जाती है कि सूरे देव की पूरी किर्पा इन के उपर बरसे और ग लोके हुए कामों के अंदर आकर के खुद खड़े हो जाएं, वो तो इसे अरजुन की किसमत थी, कि शिरी किशन खड़े हो गए, नहीं तो बात में तो किसी की किसमत नहीं रही, तो बेटा, यहां पर संडे के दिन में आप ये मूर्तिय ला सकते हो, सोंबार के दिन आप ये तीन दिन है, संडे, मंडे, टूज़े, इसके अंदर जब भी आप पर मात्मा की तस्वीर वगरा ले करके आते हैं, आपके लिए अपिसोड अच्छा लगा हो, और गुरुदेव की बताई बातें आपके काम बना दे, और अगर आप भी जीवन में सफलता चाहते हैं, अपारधन और लाप चाहते हैं, तो गुरुदेव के बताई उपाई जरूर करें, उमीद करते हैं, आपको आज का विशय जरूर पसंद आया होगा, खल आपके सामने लेकर आएंगे एक और विशय जो आपकी complicated life को बना देगा, असान और खुशियों से भरपूर, अगर आ आप हमारे गुरुदेव से मिलना चाहते हैं, या पर्सनली बात करना चाहते हैं, तो हमें कॉल करें, हमारा नंबर है 999-990-522, आप भी सुक्स्मृद्धी और खुशाली चाहते हैं, और चाहते हैं कि आपके दुखों का अंध हो जाए, इसके लिए एस्ट्रो साइंस आप से एजासर लेने का, आप बने रहें हमारे साथ और हमारे एस्ट्रो साइंटिस्ट गुरुदेव जीरी वशिष्टी के साथ देखना न भूलें, एस्ट्रो साइंस रुजाना सुबा 8 बचे, नमस्कार